डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा NEET PHYSICS इस सीरीज़ में जैसा मैंने आपको पिछली बार बताया था कि मैं तीन अलग अलग बुक्स यूज़ करने वाला हूँ। तो आज बुक नंबर टू मतलब जो सेकंड बुक जो मैं यूज़ करूँगा, आज मैं उसका एक हल्का सा रिव्यू आपके सामने देने वाला हूँ। इस बुक का नाम है N C R T objective physics gear up. Gear up के नाम से ये बुक है और काफ़ी बढ़िया बुक है, बहुत डिटेल में आ, ये बुक जो है का सारे टॉपिक्स को कवर करती है। आ, इस बुक के बारे में आ, जैसा अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि इसमें क्लास 11 और ट्वेल्थ दोनों दोनों क्लासेस के सारे टॉपिक्स जो है वो कवर किए हुए हैं। Topic wise N C R T based M C Qs हैं। इसके अलावा रैंक बूस्टर्स हैं, साथ ही साथ उनके मतलब जो सॉल्यूशंस हैं बिल्कुल एक्यूरेट और एलेबरेट सॉल्यूशंस उसके अंदर हैं। उसी तरह से इस इस बुक में पाँच हज़ार से ज़्यादा एन टी ए NEET जो क्वेश्चंस है वो क्वेश्चंस इसके अंदर लाइकली मतलब क्वेश्चंस जो है मौजूद हैं। ओके, तो यहाँ पर इस बुक का मैं हल्का सा पहले आपको एक रिव्यू दे देता हूँ। यहाँ आपके सामने अभी स्क्रीन पे जो चीज़ दिख रही है वो है इसमें कवर होने वाले सभी टॉपिक्स। तो आप देखिए यहाँ पे 11 क्लास के जो टॉपिक्स यहाँ पे कवर किए गए हैं उनमें से पहला है मैथमेटिकल टूल, दूसरा motion in a straight line, तीसरा motion in a plane, <clears throat> laws of motion, work energy and power, centre of mass and collision, system of particles and rotational motion, gravitation, mechanical properties of solids, mechanical properties of fluids, thermal properties of matter, thermodynamics, kinetic theory, oscillation, waves. तो आप देख रहे हैं कि 11 क्लास का पूरा जो NCERT का जो पूरा कंप्लीट जो सिलेबस है वो यहाँ पर पूरा कवर अप किया है, पूरा यानी उसको पूरी तरह से उन्होंने डिटेल में लिया हुआ है। क्लास ट्वेल्व जो है आ, उसमें electric charges and field, electrostatic potential and capacitance, current electricity, moving charges and magnetism, magnetism and matter, electromagnetic induction, alternating currents, electromagnetic waves, ray optics and ray instruments, wave optics, dual nature of radiation and matter, atoms and nuclei. ये सब होने के साथ साथ इन्होंने एडिशनल के तौर पर कुछ और पॉइंट्स यहाँ पर कवर किए हैं लास्ट में, जिनमें से एक है semiconductor electronics, communication system, units and measurements और 2021 में NEET का Solved Paper। आप देखिए, आप में से बहुत सारे लोगों को ये ख्याल आया होगा कि यहाँ 11 क्लास के अंदर पहला जो चैप्टर इन्होंने लिया है मैथमेटिकल टूल्स है, जबकि NCERT के हिसाब से वो यूनिट एंड मेजरमेंट होना चाहिए था। तो उन्होंने उसको यहाँ इस जगह पर लास्ट में उसको कवर अप, मतलब उसका पूरा डिटेल जो है उन्होंने यहाँ पे यूनिट एंड मेजरमेंट जो है वो दे दिया है। ओके, अब इसमें एक और चीज़ हमको देखना है कि इस बुक की शुरुआत <clears throat> 11 क्लास और 12 क्लास से पहले एक चैप्टर ज़ीरो से इन्होंने स्टार्ट किया है। चैप्टर ज़ीरो जिसके अंदर इन्होंने मैथमेटिकल टूल्स जो है, आ, मतलब क्योंकि आपको तो पता है कि PHYSICS जो है आ, उसमें बहुत सारा पार्ट जो है मैथमेटिक्स का है, बल्कि ऐसा कहा जाता है कि the language of physics is mathematics. Okay, mathematics is the language of physics. हम बहुत सारे जो रूल्स हैं, लॉज हैं, वो आ, आ, जो है इसमें मतलब मैथमेटिकल इक्वेशन के रूप में ही हम लोग उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ जो है वो ध्यान में रखना है कि विदाउट मैथमेटिक्स हम PHYSICS को पढ़ ही नहीं सकते। तो इसीलिए इन्होंने क्या किया कि जो चैप्टर ज़ीरो के अंदर मैथमेटिकल टूल्स को लिया है, इसमें वो सारी इक्वेशंस इन्होंने दे दिया है, मैथमेटिकल पूरे फॉर्मूले, जैसे आप देख रहे हो कि सामने यहाँ पर पहले अलजेब्रा वाले जो सेक्शन है इसके अंदर इन्होंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन, उसी तरह से अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, इसके बाद ट्रिग्नोमेट्री के जो बेसिक फार्मूलेज हैं वो सब, जो जो ज़रूरत पड़ती है हमको, बहुत ज़्यादा जिनकी ज़रूरत पड़ती है वो सब सारी चीज़ें, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का सेक्शन, इसके अलावा यहाँ आप जैसा देख रहे हैं डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन के फार्मूले, तो ये बहुत सारा बहुत डिटेल में उन्होंने सब कवर किया। फिर इसके बाद उन्होंने एक सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चंस किया है। अब याद रखिए कि ये पूरा बुक का डिज़ाइन ही कुछ ऐसा है कि हर मरतबा पहले चैप्टर का इंट्रोडक्शन है, ब्रीफ इंट्रोडक्शन, और उसके बाद फिर सेल्फ असेसमेंट के क्वेश्चंस हैं। अब जैसे सेल्फ असेसमेंट के अंदर यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री के अंदर आप देखिए, ये जो क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है पहला, sine ninety minus theta is equal to, अब ये बिल्कुल बेसिक टाइप का क्वेश्चन है और जो इसको एक बार पढ़ लेगा वो डेफिनेटली ये फार्मूला उसको याद हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर टू देखिए, one radian is equal to, बिल्कुल बेसिक, यानी यहाँ पर रेडियन और डिग्री के बीच में जो कन्वर्शन होता है तो वो उसको बेस बनाकर ये क्वेश्चन बनाया गया है। तो कहने का मतलब ये है कि इस तरह से सेल्फ असेसमेंट के क्वेश्चन टॉपिक वाइज ट्रिग्नोमेट्री का टॉपिक के अंदर दस क्वेश्चन, फिर कैलकुलस जो है उसके अंदर अलग अलग दस क्वेश्चन, फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर देखिए ये ग्राफिकल जो है ये पूरे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री एंड ग्राफ जो है इससे रिलेटेड पूरे क्वेश्चंस। तो ये इस तरह से इन्होंने इसमें सेल्फ असेसमेंट के टोटल तीस क्वेश्चंस इन्होंने डाला है। फिर यहाँ पर ये सेल्फ असेसमेंट जो पार्ट है इसका आंसर दिए हैं और सिर्फ आंसर्स ही नहीं दिए बल्कि उसके नीचे इसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी है, यानी वो तमाम क्वेश्चंस जो डिफ़िकल्ट है या ट्रिकी है उनका पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन यहाँ पर इन्होंने दिया है। और ये जो चीज़ है ये सिर्फ आ, किसी एक चैप्टर के लिए नहीं दे बल्कि पूरे जितने भी एलेवन और ट्वेल्व के जितने भी चैप्टर्स हैं सब के लिए उन्होंने यही पैटर्न को यहाँ पे इस्तेमाल किया है। तो आ, ये एक बुक मैं अपनी इस टेस्ट सीरीज़ के अंदर मैं यूज़ करने वाला हूँ और मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी फ़ायदा होगा इस बुक से भी। और जब हम इस लेक्चर सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम मैक्सिमम जो है वो ये जो तीन बुक्स जो है हमारे पास, यानी एक बुक मैंने इससे पहले आपको बताया था, दूसरी आज ये वाली बुक और एक और बुक के बारे में मैं आपको एक दो दिन में बताने वाला हूँ। तो इन बुक्स को हम पूरी तरह से यूज़ करेंगे ताकि PHYSICS का जो पार्ट है वो पूरी तरह से कवर हो जाए। चलिए यहाँ अब इस इंट्रोडक्टरी लेक्चर को मैं रोक देता हूँ। इंशाल्लाह तीसरी और आखिरी बुक के लिए हम लोग अगले लेक्चर के अंदर में अगला जो इंट्रोडक्टरी लेक्चर होगा उसमें मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँगा। अल्लाह हाफिज़।